तो गाई आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो TNPL का 14 मैच खेला जाएगा यानि कि 14 नंबर का जो मैच होने वाला है आज के डेट में इस मैच के बारे में हम आपको complete information देने वाले हैं क्या इस मैच में पीछी रिपोर्ट रहेगी कहां पे मैच खेला जाए प्लेयर्स का recent form क्या है सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ नमस्कार दोस्त मैं रैकेश कुमर आप सब को स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल वाटिंग में फ्रेंट्स चैनल पे पहली बार आया हो सबस्क्राइब कर लेना notification बेल को on करके all पे सेलेक्ट कर लेना क चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले फ्रेंट्स मैं आपको बता दो जो फाइनल टीम और फाइनल अपडेट्स होते हैं वह आपको टेलिग्राम चैनल पे मिलेंगे जिसका लिंक आपको इसी वीडियो का description में नीचे मिल जाएगा वहां से आप इसको जोईन क से इसको मैच खेला जाएगा तीन बज के पंद्रह मिनट इंडियन टाइम के इकॉर्डिंग मैच स्टार्ट हो जाएगी सारे के सारे पीछले मैच जो हुए है एन पियार कॉलेज इस पे हुए थे लेकिन यह जो मैच है सलीम किर्केट स्टूडियम सालीम में होने वाला है तो ध्यान देना यह पीछ जो है अलग है यहां पर ग्राउंड स्टेट के बारे में हम थोड़ा डिसकर्श करेंगे तो गाई देखो टोटल मैच इस ग्राउंड पे नौ बर खिला गया है जिसमें से बैटिंग फश्ट करने वाली टीम जो है यहां पर पांच बर मैच को व पर बौलर्स को अधिक में वालीए इसकोरिंग फोकस करेंगे डेरसाओ से नीचे का इस पर इन नौव मैच हुए है उसमें से डेरसाओ से नीचे का इस को बना हुए ठीक है आथ मैच में बागी यहां पर आप देख सकते हो लेकर के 179 की बीच एक बार भी नहीं बना हुए और एक मैश में हाँ पर 170 189 टहिकर एक सो अब्रसे पर इन बार भी यह स्कोर नहीं गिया है ठीक है तो इसका मतलब यहां पर है कि बॉल निंग को पूरी तरह से वालोस को मिलने वाली है तो इस टीम में मैं काहलें सारे के सारे जो ऑव belangrijk करने होंगे तभी आप यहां पे मेच में करेंगे अभ यहां पे देखो और के बारे मेरी सकर्ठ कर लेते हैं दियए कि इस ग्राउन पर पैशितर को है यह और सब्सक्राइब करक्षिए तो इन तोड favor पे यहां पे पैसर ने है निकले है ठीक है वहींoriented ने चोववन tourists निकले तुँ ध्यान देना यहां पर spinners भी गेम में रहे रहे हैं बाकि यहां पर आपको पेशर को अधिक लेना है ठीक है पेशर कौन होते है जो राइट आर मिडियम राइट आर मिडियम फॉस्ट केंदबाज होते हैं वह पैसर होते है he तो यह होता तार मन होने वाले सारे पर हमने मैंशन कर क्युक्त कह kommen क्यूर सा खिक है किस में और भर के रह सकता हैकि तु जो possible playing 11 रहने वाला है इसके उपर हम discuss करेंगे तो गाई देखो यहाँ पे अरुन कार्थिक टीम का captain इनके साथ opening करेंगे अरुन कुमार निशेज राज कोबाल है जो वन डाउन आएंगे सोनु यादाव चार नंबर प्याएंगे अज जीतेस गुरु स्वामे विगेट कीपर सेक्शन से मिलेंगे आपको पाच नंबर प्याएंगे ठीक है रिटिक एश्वार्न विगेट कीपर से मिलेंगे च्छो से नंबर प्याएंगे साथ नंबर पढ़ेंगे लक्सी जैन है और नमर पर पर शाद नौन नंबर पर आएंगे या फिर यहां पे सिरिनी रंजन भी खेल सकते हैं ठीक है दस नंबर पर संधिप वायरियर है और इम पुरिया जो हो ए ठीक है तो यह हो गया आपका कर लेते हैं सीधे का जो है trainees का वो देखेंगे क्या है एक है यह सब के बारे में यहां पर बात करने वाले थिक है तो यहां पर देख सकते हो आप अरुनकार्थिक 0,4,0,325 है ठीक है recent score 2 match is 3 match's से फ्लॉब यहां पर 2 मैं इसका score झो ठीक है वेनिव पर 3 match میں सब्सक्राइब दोनों ठीक ठाक है आप अपने टीम में पिक कर सकते हो अगला अरुन कुमार है राइट हेंड बल्लेबाज राइट आर्म ऑफिस पिनर दो है तीन है 11 प्लस जीरो विकेट है ठीक है एट टुएड और वेनु पे नहीं खेले है तो आप ड्रॉप करके जा सकते हो किमकि रिसेंट भी ठीक ठाक नई एनिशेज राजगोपाल लेफेंड बल्लेबाज है ब्यालिस नौ जीरो एक ठीक है वेनु पे दो मैच में नौ रन चार कबरेज है है तो इसको आप चाहें तो ट्राइब कर सकते हो बाकि यहां पे रितिक श्वार्न लेफेंड बल्ले है ठीक है राइट हैंड बल्लेबाज यहां पे 49 हो गया 20 112 रन का लंबी पारी इसी टीन पील में खेला हुआ है बाकि 14 यहां पे एक है वेनु पर एक मैच में 17 रन 17 काबरेज है और हेट टुएड में 16 रन है और 16 काबरेज है ठीक है तो वेनु और हेट टुएड इनका ठीक है ठाक नहीं है बाकि रिचेंट फांज ठीक है तो आप ले सकते हो बाकि यहां पे कैप्टन वाइस कैप्टन इनको नहीं बनाएंगे तो ज्यादा भी हतर रहेगा ठीक है अगला यहां पे पलेर देखेंगे हम तो अगला प्लेर आने वाले हैं सोन वियाद हूँ ठीक है जो और राउंडर सेक्षन से आपको मिलेंगे यहां पर राइट हैंड बल्ले बाज राइट अर्म मेडियम फर्स्ट गेंद बाज है ठीक है रिसेंट आठ प्लस एक विकेट है और यहाँ पे 35-2 विकेट, 20-1 विकेट, 13-2 विकेट, 29-0 विकेट वेनिट तीन मैच में 38 और तो देखो यहां पर बालिंग बैटिंग दोनों जगह से वेनिफिट मिनने वाला है यहां पर सुन वी आदव को ठीक है सुन वी आदव को आप केप्टन भाज केप्टन भी ट्राइक कर सकते हो आर राइट है बने बाज ऑफ़ इस्पिनर गेंद बाजी करते है ठीक है रिसेंट के यहां पर जीरो एक जीरो जीरो फिकेट वेनिो पे एक मैच में 16 अब तो आप जीएल में पिक कर लेना है स्मॉल ली के लिए काफी रिस्की रहेंगे और बॉलिंग राउंड है तो इनको विकेट मिल भी सकता है ठीक है अगला यहां पर लक्षी जैन है राइट आर्म ऑफे लेगा ठीक है बाकि संदीप वायर राइट आर मिडियम गेंदबाज है जीरो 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 और यहां पर एक और दू है ठीक है यहां पर वेनी पर तीन मैच में पांच विकेट है तो इसको भी आप ट्राइक कर सकते हो रिशेंट फॉर्म ठीक ठीक नहीं है लेकिन आज के मैच में बॉलर्स को ज्यादा विकेट मिलने वाले हैं तो फिर आप ट्राइक कर सकते हो बाकि यहां पर अगला पलेर का हम लोग यहां पर बात करेंगे तो एम पोजा मोजी है जो राइटर मिडियम के अंदबाज है यहां पर देखो जीरो है जीरो है तीन विकेट दो विकेट है ठीक है तो लास्ट दो मैच से विकेट लेस रहा रहे हैं बाकी वेन्यू पर एक मैच में दो विकेट है और हेट टुएड में चार मैच में चाव विकेट है तो इसको भी आप ले सकते हो अब अगला यहां पर बात करेंगे CSG का टीम का जो प्लेइंग एलेवर रहने वा प्रवोस पॉल है इनके साथ ओपन करेंगे बाबा आपर जीत हो गए वन डाउन आएंगे संजाय याद हो है ठीक है यह आएंगे चार नमबर पर हारिश कुमर पांच नमबर प्याएंगे आर सतीस हो गए चो नमबर प्याएंगे यू सशी देव हो गए यहां पर साथ नमर पराहिल सा आठ नमर प्याने वाले हैं और नव नमर पर सेलीम रुसान है ठीक है दस नमर प्याईंगे तरब यह रू है यहां पर फैंपड़ खेंगे शाय कार klla के से राज और यहाँ पे कौम से परले मैके इंपृर्टेंट है और वेनियु रिकॉर्ड क्या है ठीक है तो यहाँ पर ध्यान देना गाई शब से पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं नरावां जग म्लेभाज doubt tidak और रिषेंट सबीकाते हैं तो इसको आप ले सकते हो चाहें तो आप ब्राइब में कर सकते हो ठीक है कर सकते हो यहां पर लिएम रहरं उपे सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे अगला पर यहां पर बात करेंगे संजाज यादो लेप्टेंट पर लिवाज लेप्ट आर्म ऑठोडेक्स है ठीक है तीन दू और यहां पर बाइस एक तीस एक अश्वाज जीरो बीकेट है वेणी पर दो मैच में पचाहतर रण यहां पर बात करेंगे राइट है और यहां पर डो बीकेट है तो इसको आप ट्राइक कर सकते हैं कि कि बालिंग बैटिंग दुनों जग साब को गेंज फिद मिलने वाला है रावकी भर्दवाज राइट आर्म ऑफिस फिनर है जीरो जीरो दो विकेट दो विकेट जीरो विकेट ठीक है वेणी और हेट टू हेड में नहीं खेले है राहिल सा लेप्ट आर्म ऑठोडेक्स है कि यहीं एक विकेट है एक दो विकेट एक विकेट एक विकेट यहां पर रिसेट देखे घंदे रहे λिए और हेट में 2 मैच में तो इह आपको बना सकते हो वांसानी से थिक है इसमॉल लिग में भी केप्टन बना सकते हो आप यहां पर अगला पुले राइट पर रहा पर रहा रोई थे राइट आर्प मेडियुम फास्ट गेंद्वाज ठीक है बारा पुलस दो मेट टेरा पुलस जीड़ो जीरो जीरो ठीक है बने पर और हेट में के लिया ठीक है एक मैच में दो केट दो मैच में जी रो एक है ठीक है तो आप इसको चाहे तो ट्राइक कर से oke केश राज राई थेंट बल्ले बाज राई टो ले सकते हो और यहां पर हम इनका हेड टो हेड जो रिकॉर्ड है वो देख लिते हैं एक मैच में पंदर मेरण 15 कब्रेज जीरो भी ठाइक है तो आप है जो भी आपका मतलब की पलेर्स का डाटा जो भी इंफर्मेशन पीच के बारे में सब कुछ मैंने आपको किलियर ली यहां पर बता दिया है अब सीधे चलते हैं टीम सेलेक्शन की और तो गाज देखो यहां पर मैं बीकेट कीपर सेक्शन से नरायन जगदिशन को लिया हुआ है और यहां पर आजितेश को यानि पोयामो है ठीक है इसके अलवा यहां पर लक्षी जैना ठीक तो यह almost अभी के लिए जो final टीम है यहीं रहने वाली है इसमें मेसं केptान अपरल जीद को भाईज के बनाया हूँ थीक है तो almost अभी के लिए में फाइनल टीम है वह यहीं है इसमें हम कुछ भी चैन्जेस करेंगे उसकी अपडेट आपको टेलिगार्म चाइनल में मिलेंगे तो टेलिगार्म जाएगा अपको और यह वीडियो अच्छा लगा होगा आपने के सब्सक्रेंट करना बनगों निश्कर सक्षन करके अ घा